Shared hosting, cloud hosting, VPS hosting और Dedicated Hosting, तो इन चारों में डिफरेंस क्या है? तो हेलो दोस्तों, मैं हूं ऋषभ और टेक न्यू लेक में आपका स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को भी लाइक जरूर करना। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि shared hosting, cloud hosting, VPS hosting और Dedicated Hosting में डिफरेंस क्या है और आपको कौन सा होस्टिंग लेना चाहिए, आपके लिए कौन सा बेस्ट होगा। तो सबसे पहले मैं शुरू करूंगा Shared Hosting से। तो Shared Hosting सबसे अफोर्डेबल, सबसे बजट में और सबसे चीप होता है, जो कि लगभग आपको 50 से 100 रुपये से 3 से 400, 500 रुपये के लगभग में आराम से मिल जाएगा। और इस होस्टिंग में भी आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं और ये पूरी तरह से मैनेज होस्टिंग है, ठीक है। इसके साथ आपको सी पैनल भी बहुत सारे कंपनी प्रोवाइड करते हैं, जहां से आप आसानी से वर्डप्रेस वेबसाइट्स, मैजेंटो वेबसाइट, जो भी वेबसाइट बनाना चाहो वो बना सकते हो। तो आखिर एक Shared Hosting होता क्या है? तो Shared Hosting होता है जैसे कि एक सर्वर हो गया, उसके रिसोर्सेज बहुत सारे कस्टमर्स, बहुत सारे लोगों के साथ शेयर किए जाते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो एक सर्वर हो गया, ठीक है, उस सर्वर को कंपनीज 50, 100, कभी-कभी 500 लोगों के साथ भी शेयर करती है। और उस सर्वर के जितने भी रिसोर्सेज हैं, जैसे कि रैम, कोर, स्टोरेज, इन सभी को बहुत सारे लोगों के साथ शेयर किया जाता है, जिससे ये आपको बहुत ही अफोर्डेबल रेट्स में मिलती है। तो अगर आप एक बिगिनर हो, अगर आपने अभी वेबसाइट बनाना शुरू किया है, आपकी कोई स्टार्टअप है, ठीक है, अगर आपको बहुत ही कम ट्रैफिक चाहिए, कम स्टोरेज चाहिए, तो आप एक Shared Hosting से जा सकते हो। तो अब मैं बताता हूँ कि आपको Shared Hosting कहाँ से लेनी चाहिए, कौन सी कंपनी से लेनी चाहिए। तो सबसे पहला है godaddy. तो godaddy नंबर 1 पोजीशन पे रहेगा मेरे तरफ से, क्योंकि सपोर्ट सबसे बेस्ट है godaddy में। थोड़ा महंगा रहता है, अगर आप Shared Hosting कंपेयर करोगे और सभी कंपनी से तो थोड़ा महंगा रहेगा, लेकिन सपोर्ट सबसे बेस्ट है, फास्ट भी रहती है। और इसके बाद सेकंड पे होस्ट गेटर हो गया, बिग रॉक हो गया, ब्लू होस्ट है, और भी बहुत सारे होस्टिंगर भी है, ठीक है। तो अब सेकंड में Cloud Hosting के बारे में बताता हूँ। तो Cloud Hosting में हमें ज़्यादा रैम, ज़्यादा कोर्स, ज़्यादा स्टोरेज और ज़्यादा बैंडविड्थ देखने को मिलता है, ठीक है। तो जब भी आप एक Cloud Hosting लेने जाओगे तो आपको प्लान्स में चार जी बी रैम, छः जी बी रैम, आठ जी बी रैम मिलेगा। और साथ ही कोर्स में आप देखोगे तो आपको 2 core, 4 core, 6 core मिलता है और स्टोरेज और बैंडविड्थ भी हाई होता है, ठीक है। और रेट्स भी आपको अफोर्डेबल रहेगा, बजट में रहेगा, थोड़ा Shared Hosting से थोड़ा ज़्यादा रहेगा तब भी आपका ये बजट में है। और Cloud Hosting आपको पाँच छः सौ रुपये से आपको डेढ़ हज़ार, दो हज़ार तक में Cloud Hosting देखने को मिलता है। और इसमें बहुत सारे फीचर्स रहेंगे, बहुत सारे आप फाइल्स भी अपलोड कर सकते हो। तो Cloud Hosting होता क्या है? तो Cloud Hosting होता है कि आपका जैसे कि वेबसाइट हो गया, फाइल्स हो गया, वो किसी एक सर्वर में नहीं रहेगा, वो बहुत सारे वर्चुअल मशीन्स में रहेंगे। और ये वर्चुअल मशीन्स बहुत सारे अलग-अलग सर्वर्स में रहते हैं, ठीक। तो बहुत बार ऐसा भी होता है कि बहुत सारे सर्वर्स जो अलग-अलग लोकेशन पे हैं, जैसे कि एक मुंबई में हो गया, एक सिंगापुर में हो गया, एक यूएस में हो गया, इन सभी लोकेशंस के सर्वर पर आपके वेबसाइट्स की जो फाइल है वो डिवाइड हो जाती है, बढ़ जाती है। इससे फायदा ये होता है कि आपका जो वेबसाइट रहता है फास्ट हो जाता है और इसमें रिसोर्सेज भी आपको बहुत सारे मिलते हैं, जैसे कि रैम हो गया, सीपीयू कोर्स हो गया, आपकी स्टोरेज भी ज़्यादा रहती है, इसमें बैंडविड्थ भी आपको ज़्यादा देखने को मिलता है और आपको आईनोड काउंट भी इससे बहुत ज़्यादा मिलती है। जैसे कि आपको होस्टिंगर में बहुत ही ज़्यादा Cloud Hosting में आपको आईनोड्स मिलती है, ठीक है। और बहुत बार ये देखा गया है कि Cloud Hosting VPS hosting से बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल भी होती है।
और लोग अब Cloud Hosting ही VPS से ज़्यादा प्रेफर करते हैं लेना। तो अब मैं बताता हूँ आपको थर्ड Hosting VPS hosting के बारे में। तो VPS hosting है वर्चुअल प्राइवेट सर्वर, ठीक है। तो वर्चुअल प्राइवेट सर्वर होता है जैसे कि एक पूरा सर्वर है, ठीक है, तो उसके अंदर में बहुत सारे वर्चुअल सर्वर्स डिवाइड कर दिए जाते हैं जिसमें सभी को डेडिकेटेड रिसोर्सेज दिया जाता है, ठीक है। जितने भी कस्टमर्स रहते हैं उन सभी को डेडिकेटेड रिसोर्सेज दिया जाता है, जैसे कि उनको डेडिकेटेड रैम मिलता है, डेडिकेटेड सीपीयू कोर्स हो गया, और इसमें आपको रूट एक्सेस मिलता है, सब कुछ आप फुली मैनेज खुद से भी कर सकते हो। और इसमें आपको दो तरह के प्लान्स मिलते हैं, एक रहता है सेल्फ मैनेज्ड, एक रहता है फुली मैनेज्ड। तो सेल्फ मैनेज सस्ता होता है और फुली मैनेज लगभग डबल दाम का होता है, ठीक है, क्योंकि सब कुछ आपको मैनेज करके कंपनी देती है, आपको कुछ भी मैनेज नहीं करना पड़ता, आप सीधे अपनी वेबसाइट बनाओ। तो अगर आपको सर्वर्स के बारे में टेक्निकल कुछ भी जानकारी नहीं है तो आपको फुली मैनेज जाना चाहिए। हमें कितने का पड़ता है, तो अगर आप प्लान्स देखोगे बहुत सारे वेबसाइट्स पर तो वहाँ पर ये हमें मिलेंगे 2000 से लेकर 7 से 8 से 10 हज़ार तक का, ठीक है। जो वर्चुअल प्राइवेट सर्वर हमें थोड़ा महंगा पड़ता है। तो आखिर आपको VPS सर्वर और क्लाउड सर्वर, तो मैंने क्लाउड सर्वर के बारे में नहीं बताया था कि आपको क्लाउड सर्वर कहाँ से लेनी चाहिए। तो क्लाउड सर्वर लेने के लिए बहुत सारी अच्छी कंपनीज हैं। तो कुछ कंपनीज हो गई जैसे कि ब्लू होस्ट, होस्टिंगर, होस्टगेटर, क्लाउडवेज, ठीक है, ये सभी कंपनीज अच्छी है, यहाँ से आप Cloud Hosting ले सकते हो। और अगर मैं VPS hosting की बात करूं तो VPS hosting में भी हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो godaddy पर भी VPS hosting है, होस्टिंगर पर भी है, और बिग रॉक हो गया, ब्लू होस्ट, होस्टगेटर, इन सभी जगह से आप VPS hosting ले सकते हो। तो अब मैं फोर्थ और लास्ट बताता हूँ Dedicated Hosting के बारे में कि Dedicated Hosting होता क्या है और आपको ये कब यूज करना चाहिए। तो Dedicated Hosting सबसे महंगा होस्टिंग है। इसमें होता यह है कि जो पूरा सर्वर है, पूरा एक फिजिकल सर्वर है, वो आपका हो जाता है, वो और किसी का शेयर नहीं किया जाता है, ठीक है। और ये बहुत ही महंगा होता है, लगभग ये 10-12 हज़ार से शुरू होता है और 25, 30, 35 हज़ार जितने आपके स्टोरेज है, जितने आपके ज़्यादा रैम होगी, उतना ज़्यादा आपको पैसा लगेगा, ठीक है। और इसमें भी सेम VPS की तरह दो तरह के प्लान हमें मिलते हैं, सेल्फ मैनेज्ड और दूसरा है फुली मैनेज्ड, ठीक है। सेल्फ मैनेज में सब कुछ आपको ही मैनेज करना पड़ेगा, पूरा सर्वर, कंपनी आपकी कोई हेल्प नहीं करने वाली है, आपको खुद से सभी कुछ उसमें मैनेज करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप टेक्निकल साइड से हो, टेक्निकल नॉलेज आपको सर्वर की है, तभी आपको सेल्फ मैनेज लेना चाहिए, नहीं तो अगर आपको टेक्निकल नॉलेज सर्वर की नहीं है तो आपको फुली मैनेज के साथ जाना चाहिए, फुली मैनेज Dedicated Server के साथ। लेकिन fully manage dedicated server self manage dedicated server से लगभग डबल दाम का होता है और बहुत ही महंगा होता है। और डेडिकेटेड सर्वर हमें कब यूज करना चाहिए, तो डेडिकेटेड सर्वर हमें उस टाइम यूज करना चाहिए जब हम एक बहुत हेवी वेबसाइट बना रहे हो, हमारी ट्रैफिक बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मतलब कि मिलियंस में 5 मिलियन, 10, 20 मिलियन ट्रैफिक अगर हमारी है मंथली, तब हमें डेडिकेटेड सर्वर यूज करना चाहिए। तो अगर आपकी इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप Cloud Hosting और VPS hosting के साथ भी जा सकते हो। मैं प्रीफर करता हूँ Cloud Hosting के साथ जाना, क्योंकि Cloud Hosting मैंने देखा है VPS hosting से ज़्यादा फास्ट होता है, ठीक है, और सस्ता भी होता है। तो डेडिकेटेड सर्वर आपको आखिर लेना कहाँ से चाहिए? डेडिकेटेड सर्वर के लिए भी बहुत सारे कंपनीज हैं, अच्छी अच्छी कंपनीज। तो इंडिया में देखा जाए तो godaddy हो गया बेस्ट, ठीक है, और होस्टगेटर, ब्लू होस्ट, बिग रॉक, ये सभी होस्टिंग प्रोवाइडर्स अच्छी हैं। और मैं आपको एक बात और बताता हूँ कि अगर आप इंडिया के लिए वेबसाइट बना रहे हो, ठीक है, अगर इंडिया के लिए वेबसाइट बना रहे हो, अगर आपके जो भी कस्टमर्स हैं, विजिटर्स हैं, वो इंडिया से होंगे, तो आपको ऐसा होस्टिंग लेना चाहिए जिसकी सर्वर लोकेशन इंडिया में हो। सर्वर लोकेशन अगर इंडिया में रहेगी तो वो पहले से ही आपका वेबसाइट जो भी है फास्ट रहेगा। अगर आपने सर्वर लोकेशन अगर अमेरिका में ले लिया, यूएस में ले लिया, ठीक है, और कहीं यूरोप में ले लिया, तो वो पहले से ही वेबसाइट थोड़ा स्लो हो जाता है। और सर्वर लोकेशन इंडिया में रहने से वो बहुत ही पहले से वेबसाइट आपका फास्ट रहेगा और आपको सीडीएन यूज करने की कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो I hope मैंने सब कुछ क्लियर कर दिया है कि shared hosting, cloud hosting, VPS hosting और Dedicated Hosting में क्या है डिफरेंस है और आपको कौन सा होस्टिंग लेना चाहिए, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ ये वीडियो लाइक कर दे और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे। Thank you.